हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे 1996 में रिलीज हुई फिल्म Prem Granth के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। बॉलीवुड की धक धक girl Madhuri Dixit social media पर काफी एक्टिव रहती हैं और आए दिन कुछ ना कुछ साझा करती रहती हैं। लेकिन हाल ही में उन्होंने कुछ ऐसी तस्वीरें शेयर की जो काफी पुरानी हैं। दरअसल ये तस्वीरें फिल्म Prem Granth के सेट की हैं। फिल्म को रिलीज हुए 25 साल पूरे हो चुके हैं और इस खास मौके पर अभिनेत्री ने इन तस्वीरों को साझा किया है। साल 1996 में रिलीज हुई माधुरी दीक्षित और ऋषि कपूर स्टारर Prem Granth की रिलीज को 2021 में 25 साल पूरे हो गए हैं। फिल्म को दिवंगत निर्देशक और अभिनेता राजीव कपूर ने डायरेक्ट किया। फिल्म में दिवंगत अभिनेता ऋषि कपूर और एक्ट्रेस माधुरी दीक्षित ने लीड रोल निभाया था। तो वहीं फिल्म Prem Granth के 25 साल पूरे होने पर चलिए आपको दिखाते हैं माधुरी दीक्षित द्वारा साझा की गई तस्वीरें और बताते हैं फिल्म से जुड़ी कुछ रोमांचक और खास बातें। फिल्म Prem Granth रेप जैसे गंभीर मुद्दों पर बनी एक फिल्म थी जो अपने समय से काफी आगे की फिल्म थी। शायद यही कारण है कि उस वक्त इस फिल्म को दर्शकों ने खास पसंद नहीं किया था। हालांकि इसके गाने लोगों को काफी पसंद आए थे। गाना दिल देने की रुत आई, दिल लेने की रुत आई आज भी लोगों की जुबां पर रहता है। फिर Prem Granth रेप जैसे मुद्दों पर बनी थी जो अपने समय से काफी आगे की फिल्म थी। शायद यही कारण था कि उस वक्त इस फिल्म को दर्शकों ने इतना खासा पसंद नहीं किया था। हालांकि इसके गाने लोगों को काफी पसंद आए थे। गाना दिल देने की रुत आई, दिल देने की रुत आई पर आज भी लोगों के जुबां पर देखा जाता रहा है। तो वहीं एक अन्य फोटो में माधुरी दीक्षित कुर्सी पर बैठी हुई नजर आ रही है और उनके साथ एक्टर रणधीर कपूर बैठे हुए दिख रहे हैं। तस्वीरों को शेयर करते हुए एक्ट्रेस ने कैप्शन में लिखा है, एक अच्छी फिल्म जो कि आज के समय पर आधारित है। फिल्म Prem Granth में जातिगत भेदभाव और दुष्कर्म जैसे संवेदनशील विषय को उठाया गया था। इसमें दिखाया गया था कि एक ऊंची जाति के लड़के सोमेन को लोअर कास्ट की खूबसूरत लड़की कजरी से प्यार हो जाता है। इसके बाद एक दिन कजरी अचानक गांव छोड़कर चली जाती है। फिल्म की असल कहानी यहीं से शुरू होती है। अगर आपने फिल्म नहीं देखी है और देखना चाहते हैं तो ये ओटीटी प्लेटफॉर्म Z5 पर उपलब्ध है। Prem Granth राजीव कपूर द्वारा निर्देशित और आरआरके फिल्म द्वारा निर्देशित और निर्मित उन्नीस में बनी हिंदी भाषा की फिल्म है। फिल्म में ऋषि कपूर और माधुरी दीक्षित मुख्य सितारे हैं और ये फिल्म बलात्कार के विषय से संबंधित है। फिल्म एक व्यावसायिक विफलता थी। मुख्य पुजारी स्वामी धर्मभूषण राज यानी कि अनुपम खेर का वकील पुत्र सोमेन ऋषि कपूर एक दृढ़ चरित्र, दृढ़ विश्वास और साहस वाला व्यक्ति है। वो समानता और स्वतंत्रता के सिद्धांतों में विश्वास करता है और अक्सर सामाजिक न्याय और धर्म के मुद्दों पर अपने पिता से बहस करता रहता है। वो विशेष रूप से केदारनाथ से असहमत है, जो मंदिर में खजाने का शोषण करने के लिए उसके पिता का उपयोग करता है। उसके चाचा नंदलाल एक समृद्ध डेयरी फार्म के मालिक हैं और अन्यायपूर्ण और पुराना मानते हुए धर्म और सामाजिक दायित्वों के मामलों से खुद को दूर रहते हैं। सोमेन वार्षिक त्योहार में एक सुंदर युवा महिला कजरी यानी माधुरी दीक्षित से मिलता है और उससे पहली नजर में ही खिंचा चला जाता है। उसके निचले सामाजिक स्तर के बावजूद उनके प्यार की शुरुआत हो जाती है। वे अप्रत्याशित रूप से अलग होते हैं। वो कजरी को खोजने के लिए अपनी पूरी कोशिश करता है, लेकिन सब व्यर्थ में जाता है। कजरी और उसके पिता बलिराम अपने गांव बंसीपुरा वापस जा रहे होते हैं, जहां मार्ग में कजरी का अपहरण कर लिया जाता है और एक शराबी रहस्यमयी आदमी द्वारा बलात्कार किया जाता है। कजरी उस समय आदमी के बच्चे के साथ गर्भवती हो जाती है। कजरी की मां की बहन उसे जूते बनाने वाले से विवाहित कराना चाहती है, लेकिन तब कजरी गुप्त रूप से गांव छोड़ देती है और उस आदमी के बच्चे को जन्म देती है जिसने उसके साथ बलात्कार किया था। उसने लोगों को खाना देने के लिए आग्रह किया ताकि वो बच्चे को दूध पिला सके और वो जीवित रहे। बच्चा तब मर जाता है और कजरी बच्चे के अंतिम संस्कार के लिए स्वामी धर्म भूषण से मिलती है, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। कजरी बच्चे को दफना देती है। एक साल गुजरता है और वे फिर से मिलते हैं। सोमेन ने कजरी को अपने चाचा नंदलाल के खेत पर काम करते हुए पाया और दोनों को प्यार में फिर उमड़ता दिखाया गया। वह उसके प्रति अपना प्यार व्यक्त करने की कोशिश करता है, लेकिन वो टाल मटोल करती है। वो सोमेन को एक पत्र लिखती है कि वह बलात्कार से पीड़ित है, एक अविवाहित मां थी और अपने समाज से अन्यायपूर्ण ढंग से बहिष्कृत है। वह भी सोमेन से प्यार करती है, लेकिन हर पल में उसके अतीत का दुर्भाग्य उसके दिमाग पर हावी होता है। इस बीच केदारनाथ ने एक महिला को जीवित जला दिया गया, क्योंकि वह रूप सहाय गोविंद नाम देव नामक एक शक्तिशाली व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराना चाहती थी। कजरी और सोमेन नंदलाल के डेयरी फार्म में व्यस्त हैं, लेकिन धर्मभूषण वहां आता है और बताता है कि कजरी अपने मृत बच्चे का अंतिम संस्कार करने का अनुरोध कर रही थी, लेकिन वो बच्चे के पिता को नहीं जानती थी। तब सोमेन चला जाता है, लेकिन नंदलाल सच बताता है कि कजरी के साथ बलात्कार किया गया था और यह उसकी गलती नहीं है। कजरी के चाचा से पता चलता है कि जिस व्यक्ति ने उसके साथ बलात्कार किया वो रूप सहाय है, जिसने एक बार उसकी चाची से भी बलात्कार किया था। कजरी श्रीपुर जाती है और सोमेन को बताती है कि रूप सहाय शराबी आदमी मिला था जिसने उसके साथ बलात्कार किया था। कजरी, सोमेन और बलिराम फिर रूप सहाय और केदारनाथ को दशहरा पर जला देते हैं और फिर सोमेन कजरी से शादी कर लेता है। तो दोस्तों, आप लोगों को हमारा ये वीडियो और कहानी कैसी लगी, आप अपना जवाब हमें कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिएगा। अभी के लिए हम विदा चाहेंगे, अगले वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। जय।